Constipation यानी कि कब्ज की बीमारी को अगर आप हल्के में लेकर इसको जड़ से ख़त्म नहीं करते हैं तो आपको बाद में बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। कोलन में कैंसर हो सकता है, पाइल्स, एनल फिशर्स, ये सब बीमार भी हो सकता है। और तो और Constipation में कब्ज को बाहर निकलने के लिए बल प्रयोग करना होता है, जिससे मलद्वार बाहर भी निकल आ सकता है। पेट सही से साफ नहीं होने की वजह से मुँह से बदबू आने लगती है, स्किन पे खुजली होती है और भी बहुत तरह के प्रॉब्लम होती है। मेडिकल के अनुसार दो हफ्ते या फिर उससे ज़्यादा टाइम तक अगर आपका कब्ज बाहर निकलने में दिक्कत होता है और पेनफुल होता है तो इससे Constipation कहा जाता है। अब Constipation होने से नॉर्मली सब डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं। अब जितना चाहे मेडिसिन ले लें, जितना चाहे इलाज करवा लें, मेडिसिन से इस बीमार को जड़ से ख़त्म नहीं किया जा सकता है, जब तक ना आप अपना खाना पीना में बदलाव नहीं लाएंगे। अगर आप मेडिसिन लेते हैं तो आपको मालूम होगा, जब मेडिसिन लेते हैं तब कब्ज आसानी से बाहर निकलता है और जब मेडिसिन लेना बंद कर देते हैं तो फिर से वही प्रॉब्लम आ जाता है। और तो और मेडिसिन का इस्तेमाल से नॉर्मल जो मल पास होने का आदत था वो और ज़्यादा ख़राब हो जाता है। Constipation को जड़ से ख़त्म करने के लिए उसके कारण को जड़ से ख़त्म करना ज़रूरी है। Constipation तो बहुत कारण से होता है, लेकिन मेन जो कारण है वो है सही Diet नहीं लेना और कम पानी पीना। अब आप कहेंगे मैं तो पानी कम नहीं पीते हैं और खाना भी सही से खाते हैं, तो मैं आपका एक टेस्ट लेती हूँ। मान लीजिए अभी आपके पास दो टाइप के खाना है, एक है फास्ट फूड और दूसरा है रोटी सब्जी। I am sure आप फास्ट फूड ही चुनेंगे। दोस्तों, फास्ट फूड में डाइटरी फाइबर नहीं होता है और डाइटरी फाइबर ही मल को बनाता है और सॉफ्ट करता है। तो आज से फास्ट फूड खाना बंद करें। हाँ, कभी कभार खा सकते हैं फास्ट फूड। टी कॉफ़ी कम पिए, स्पाइसी खाना नहीं खाए, फाइबर रिच फूड यानी कि छिलके समेत जो खाना होता है, सब्जी फल वो सब खाएं। आटा का रोटी खाएं, एक भाग चावल तो दो भाग सब्जियां खाएं। अगर आपको Constipation है तो सोयाबीन को अवॉइड करें और डेली आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पिए। डेली थर्टी मिनट तक वॉक ज़रूर करें। सोने से पहले एक कप गर्म पानी पिए और सुबह उठने के बाद एक कप गर्म पानी पिए। आप घरेलू नुस्खे को भी अप्लाई कर सकते हैं। एक कप गर्म दूध में रात में एक इलायची भिगो कर रख दें और मॉर्निंग में उस दूध को पी लें। इससे भी Constipation से रिलीफ मिलती है। अगर आप ये सब फॉलो करते हैं तो Constipation जड़ से तो ख़त्म होता ही है, साथ में और कभी Constipation होता ही नहीं।